अंधविश्वास ने कई लोगों की जान ली है और बहुत समय से अंधविश्वास लोगों की जान लेता आ रहा है और न जाने कब तक ये अंधविश्वास आगे भी लोगों की जान लेता रहेगा। दोस्तों, एक महिला पर आई डायन और फिर उसके पड़ोसी ने कुल्हाड़ी से उसके टुकड़े टुकड़े कर डाले और हो गया वहां से फरार। आखिर ऐसा क्या हुआ था? इस घटना के पीछे की सच्चाई को जानने के लिए आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और तिरछी बात चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, यह घटना है Bihar ke katihar jile की। Bihar ke katihar jile में एक ऊष्मा देवी नाम की औरत रहा करती थी, जिसकी उम्र थी 45 साल। वह अपने पति और अपने बेटे के साथ रहा करती थी और उसके बेटे की शादी भी हो चुकी थी, तो बेटा और बहू उनसे अलग रहा करते थे और एक घर में वह दोनों पति पत्नी रहा करते थे। ऊष्मा देवी के पति का नाम होता है सूरज। तो सूरज और ऊष्मा देवी एक घर में आराम से रहा करते थे, उन, उनका बेटा और उनकी बहू अलग से एक घर में रहा करते थे। दोस्तों, समय गुजर रहा होता है, अच्छे से कोई दिक्कत नहीं होती है, खुशहाल परिवार है। तभी एक दिन ऊष्मा देवी घर से बाहर निकलती है और जैसे ही ऊष्मा देवी घर से बाहर निकलती है तो उसका एक पड़ोसी जिसका नाम संजू है, वह हाथों में कुल्हाड़ी लेकर उसकी तरफ दौड़ा दौड़ा आता है और कहता है कि इस डायन को मैं आज जिंदा नहीं छोड़ूंगा। दोस्तों, पलक झपकते ही संजू उस ऊष्मा देवी के पास आ जाता है और फिर उसके ऊपर कुल्हाड़ियों से प्रहार कर देता है। कुल्हाड़ियों से प्रहार करने लगता है। ऊष्मा देवी चिल्लाने लगती है, उसको रोकने लगती है, लेकिन वह रुकता नहीं है। देखते ही देखते वह ऊष्मा देवी के टुकड़े टुकड़े कर देता है और ऊष्मा देवी वहीं बीच चौराहे पर तड़प तड़प कर अपने प्राण गंवा देती है। उसके बाद संजू वहां से फरार हो जाता है। दोस्तों, आस पड़ोस के लोग इकट्ठा होते हैं, पूरा मजूम सा वहां पे उमड़ पड़ता है, भीड़ इकट्ठी हो जाती है, पुलिस को बुलाया जाता है, पुलिस आती है, मामले की छानबीन करती है और ऊष्मा देवी की डेड बॉडी को कब्जे में लेती है, उसको पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है। और अब पुलिस ऊष्मा देवी के पति सूरज से पूछताछ करती है कि आखिर हुआ क्या था। तो दोस्तों, ऊष्मा देवी का जो पति होता है सूरज, वह पुलिस के सामने बताता है कि मेरी पत्नी ऊष्मा देवी कई बार पूजा अर्चना किया करती थी और हमारा पड़ोस का जो ये व्यक्ति संजू है, यह कहता था कि यह हमारे ऊपर टोटका करती है और संजू से हमारी कई बार लड़ाई भी हो गई थी और संजू ने मेरी पत्नी को मार डाला। दोस्तों, उसके बाद पुलिस दूसरे ही दिन संजू को गिरफ्तार कर लेती है और फिर संजू से भी पूछती है कि तुमने इस औरत को क्यों मारा। संजू बताता है कि यह टोटका किया करती थी, यह गली के अंदर संदूर वगैरह फेंका करती थी और मेरा बेटा कई दिनों से बीमार चल रहा था और अब भी यह कल मेरे दरवाजे पर संदूर फेंक कर आई थी और मुझे गुस्सा आ गया था कि मेरा बेटा अब तो मर ही जाएगा, ये न जाने कैसा जादू करती है, इसलिए मैंने कुल्हाड़ी उठाई और मैंने सोच लिया था कि अब इसको जिंदा नहीं छोड़ूंगा, इसलिए मैंने इसको मौत के घाट उतार दिया।
तो दोस्तों, यहाँ पे यह घटना इस तरह से हो जाती है। कुछ औरतें ऐसी होती हैं जो ज़्यादातर टोटका, धुनी लगाना, इस तरह के कृत्य करती रहती हैं, वो बाबाओं के पास जाया करती हैं। कुछ लोगों को यह अच्छा नहीं लगता है, उन लोगों को इस बात से गुस्सा आता है और वह लोग सोचते हैं कि यह सारा जादू मंत्र हमारे ऊपर किया जा रहा है। असलियत में दोस्तों, किसी के कहने से, किसी के जादू करने से अगर किसी और का कुछ बिगड़ जाता तो ये जो इंडिया है यह पाकिस्तान के ऊपर जादू टोना करवा देता, उसको एकदम से सीधा कर देता। दरअसल दोस्तों, ये बाबाओं के पास जो औरतें जाती हैं, महिलाएं जाती हैं, ये इनको उल्टी सीधी पट्टी पढ़ाते हैं और फिर उल्टी सीधी पट्टी पढ़ने के कारण ऐसी घटनाएं हो जाया करती हैं। लेकिन यहाँ मैं ये भी कहूँगा कि संजू ने भी सही नहीं किया, उसने भी बहुत गलत किया था। उसको भी लगने लगा था कि ये जादू टोना से मेरा बेटा बीमार है, इसलिए उसने उस औरत को जान से मार दिया। तो आप क्या कहना चाहते हो, क्या यहाँ पे संजू ने गलत किया था या सही किया था, या फिर वह औरत अपनी जगह पर सही थी कि कोई भी पूजा पाठ तो कर सकता है, इस तरह का काम करने की सभी को छूट है, आज़ादी है। तो यहाँ पर किसकी गलती आपको लगती है और कौन कसूरवार है, कौन यहाँ पे सही है? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। दोस्तों, मैं अंत में यही कहना चाहूँगा कि अंधविश्वास से बचकर रहें, इससे दूर रहें, ना ही इसको करवाएं, ना ही इसको करने दें और ना ही इसको खुद करें। इससे बचकर रहें, क्योंकि अंधविश्वास ने क्योंकि अंधविश्वास ने बहुत सारे घर उजाड़ दिए हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं और थोड़ी बहुत भी यहाँ से शिक्षा मिलती है कुछ अच्छा करने की, तो आप हमारे वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिया करें। हम समझेंगे आपने हमें अपना आशीर्वाद दिया है और हम आपके आशीर्वाद से आगे बढ़ सकेंगे। दोस्तों, अगला प्रोग्राम मैं बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें, अंधविश्वास से बचकर रहें। जय हिंद, जय भारत।